Hey guys, hello, welcome to my YouTube channel, जिसका नाम है Hangout here. मैं हूँ आपका दोस्त नितिन जैसौल और आप वापस आगया हूँ एक नएव वीडियो के साथ. इस वीडियो में हम compare करने वाले हैं ऐसे दो फोन जो market में बहुत ही तेजी से बिक रहे हैं. एक का नाम है Motorola E4 Plus और दूसरा है Infinix Hot S3. वीडियो के देखने के पाथ आप बहुत ही इसली डिसाइड कर पाएंगे कि कौस फोन आपके लिए बैस्ट रहेगा. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. वीडियो खतम होने की बाद अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को प्लीज लाइक करें, शेयर करें. तो आईए फ्रेंट्स हम लोग डिस्प्ले की बात कर लेते हैं. सबसे पहले देखते हैं Infinix Hot S3 में. इस फोन में आपको मिल जाएगा 5.65 इंचिस का Full HD डिस्प्ले जबकि Motorola E4 Plus में आपको मिल जाता है 5.50 इंचिस का डिस्प्ले. तो अब देख लेते हैं प्रोसेसर की. प्रोसेसर में Infinix Hot S3 में आपको मिल जाएगा 1.4 GHz का Octa-Code प्रोसेसर और जबकि Motorola E4 Plus में आपको प्रोसेसर मिलेगा 1.3 GHz का Quad-Code. तो इस राउन में क्लिरली देख सकते हैं Infinix Hot S3 विनर है. आईए अब देख लेते हैं Resolution का. Resolution Infinix Hot S3 में आपको मिल जाएगा 720 x 440 पिक्सल जबकि Motorola E4 Plus में आपको मिल जाएगा 720 x 1280 पिक्सल तो देख सकते हैं हम लोग Infinix Hot S3 विनर है. आप देख लेते हैं RAM की तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे दोनों में सेम RAM है 3 GB और 3 GB. अब Android version की बात कर लेते हैं. आपको यहाँ पे मिल जाएगा 8.0 का Oreo version जबकि Motorola E4 Plus में आपको मिलता है सिर्फ 7.1.1 Nougat. अब देखते हैं storage की. दोनों में storage लगबख सेम ही मिल ला है. दोनों में 32 GB और 32 GB इंटर्नल मैमोरी मिलती है. और दोनों में rare camera भी सेम है. अब देखते हैं battery की Infinix Hot S3 में battery 4000 mAh की है. जबकि Motorola E4 Plus में battery 5000 mAh की है. तो इस round में हम देख सकते हैं कि Motorola E4 Plus winner है. तो अगर आप दोस्तों gamer हैं और आपको game फेलना जादे पसंद है और तो आप Motorola E4 Plus खरी सकते हैं क्योंकि इसमें battery life जादे है.